एक बार की बात है, पालमपुर नामक गांव में एक स्कूल था। उस स्कूल की कैंटीन बहुत ही ज़्यादा बच्चों को पसंद आती थी। स्कूल के बच्चे घर से लंच नहीं लेकर आते थे, वो स्कूल की कैंटीन से ही खाना लेकर खाते थे, जिस वजह से लंच टाइम में बहुत ही ज़्यादा भीड़ लगी रहती थी। आंटी को बच्चों को संभालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता था। ऐसे ही एक दिन, यह सैंडविच मैंने ऑर्डर किया है तो ये ऑर्डर मेरा है, तेरा नहीं। ये मेरा सैंडविच है। तुझे एक बार की बात समझ में नहीं आ रही? यह सैंडविच मेरा है तो मेरा है, मैं ही इसे खाऊंगी, तुझे नहीं खाने दूंगी। यह ऑर्डर मैंने किया था तो इस सैंडविच को मैं ही खाऊंगी। अगर ये सैंडविच मैं नहीं खा सकती तो मैं तुझे भी नहीं खाने दूंगी। अगर तू प्रिंसिपल मैम की बेटी है तो इसका मतलब ये नहीं कि तू अपनी मनमानी करेगी। अनामिका आज जिद पर आ जाती है और वो प्रिंसिपल की बेटी को सैंडविच नहीं देती और सैंडविच डस्टबिन में फेंक देती है। यह देखकर काव्या को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो उसके बाल पकड़कर उसे ज़मीन पर गिरा देती है। अनामिका के हाथ भी बंधे हुए नहीं थे, वो भी काव्या के बाल पकड़कर उसे ज़मीन पर पटक देती है और दोनों के बीच बहुत ही ज़्यादा भयंकर लड़ाई हो जाती है। कुछ ही समय में कैंटीन का वातावरण पूरी तरह से बिगड़ जाता है। आंटी तुरंत प्रिंसिपल मैम को बुलाकर लेकर आती हैं। प्रिंसिपल मैम, अब आप ही देख लीजिए बात कहाँ तक पहुँच गई। काव्या, ये क्या है? ये तुमने अपना क्या हाल बना रखा है? अनामिका, यहाँ ये सब क्या हो रहा है? कैंटीन में तुम खाना लेने आते हो या फिर लड़ाई करने आते हो? मम्मी, लड़ाई मैंने शुरू नहीं की, इस अनामिका के बच्चे ने लड़ाई शुरू की। तुम बिल्कुल चुप खड़ी रहो। अनामिका, मुझे सच सच बताओ, लड़ाई किसने शुरू की? प्रिंसिपल मैम, काव्या आपकी बेटी है तो ये इसका गलत फ़ायदा उठाती है, ना ही तो खुद लाइन में लगती है और ना ही अपने दोस्तों को लाइन में लगने देती है। हम पागल हैं जो इतनी देर से लाइन में लगे रहते हैं। सुरेखा, तुम बताओ, क्या काव्या ऐसा ही करती है? हाँ मैडम, काव्या ऐसा ही करती है। सुरेखा, मेरी बात कान खोलकर सुनो, जैसे स्कूल के सभी स्टूडेंट्स हैं वैसे ही काव्या भी है। अगर वो लाइन में नहीं लगेगी तो उसे खाना नहीं दिया जाएगा, समझ गई? और हाँ, एक दिन एक क्लास के बच्चों को कैंटीन से खाना मिलेगा और दूसरे दिन दूसरी क्लास को, ठीक है? चलो, लंच टाइम खत्म हो गया, अपनी अपनी क्लास में जाओ। काव्या को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि प्रिंसिपल मैम सबके सामने अपनी बेटी की इस तरह से इंसल्ट करेंगी। वो बहुत ही ज़्यादा गुस्से में थी और वो अपना बदला लेने की सोच लेती है। ऐसे ही कुछ समय बीत जाता है। एक दिन सुरेखा आंटी की तबीयत अचानक खराब हो जाती है और अनामिका तुरंत उनकी मदद करने के लिए जाती है।
अरे सुरेखा आंटी, आपको तो बहुत तेज़ बुखार है और आप इतने तेज़ बुखार में काम कर रही हैं। चलिए आप आराम कीजिए, आपकी जगह मैं काम कर लेती हूँ। <laughs> अनामिका बिटिया, तुम कितनी ज़्यादा अच्छी हो। जब भी मेरी तबीयत खराब होती है तुम कैंटीन को संभाल लेती हो। अनामिका सुरेखा आंटी को आराम करने के लिए भेज देती है और उसके बाद कैंटीन को खुद संभालने लगती है। तभी काव्या और उसके दोस्त भी आ जाते हैं और वो अनामिका को देखकर अनामिका को परेशान करने लगते हैं। मुझे बर्गर चाहिए। काव्या और उसके दोस्त अपना मनपसंद खाना ऑर्डर कर देते हैं। कुछ समय बाद अनामिका उनका ऑर्डर लेकर आ जाती है। गंवार, हमारा ऑर्डर ठीक तरह से लिख तो लेती, हमने ये नहीं मंगाया जो तू हमारे लिए लेकर आई है, ये हमारा ऑर्डर नहीं है। देखो, मेरा टाइम वेस्ट मत करो, मैं तुम्हारा वही ऑर्डर लेकर आई हूँ जो तुम सबने मांगा था और अब तुम साफ मना कर रही हो कि ये तुम्हारा ऑर्डर नहीं है। अच्छा, यहाँ खड़े होकर तू कैंटीन की मालिक बन रही है। मुझे तुझसे बात करनी ही नहीं है, मुझे सुरेखा आंटी से बात करनी है। Surekha aunty, Surekha aunty, Surekha aunty. Kavya को पता था कि सुरेखा आंटी कैंटीन के अंदर नहीं है। तभी बेल बज जाती है और लंच टाइम ख़त्म हो जाता है। सभी बच्चे अपनी अपनी क्लास में चले जाते हैं। काव्या और उसके दोस्त अनामिका के साथ कैंटीन में ही थे। अनामिका की बच्ची, आज तक मेरी मम्मी ने कभी मुझे डांटा भी नहीं, ऊंची आवाज़ में मुझसे बात भी नहीं की। उस दिन सिर्फ तेरी वजह से मम्मी ने सबके सामने मेरी इंसल्ट की, मुझे सबके सामने डांटा। आज तो मैं तुझसे सारे हिसाब किताब पूरे कर कर ही रहूंगी, कोई आसपास देखने वाला भी नहीं है। मुझे तुमसे बात करनी ही नहीं है, लंच टाइम ख़त्म हो गया है, मुझे क्लास में जाना है और कैंटीन भी बंद करनी है। चलो हटो, मेरा रास्ता छोड़ो। काव्या और उसके दोस्त अनामिका का रास्ता नहीं छोड़ते। तभी काव्या गरम गरम समोसा अनामिका के मुंह में ठूंस देती है। उसका मुंह जल जाता है और उसके दोस्तों ने उसके हाथ पकड़ रखे थे। बेचारी अनामिका अकेली थी और यह पांच अनामिका पांच पांच स्टूडेंट्स का सामना नहीं कर पा रही थी और वो सभी मिलकर कैंटीन में उसे बंद कर कर चले जाते हैं। <laughs> अनामिका की बच्ची सुबह तक भूखी प्यासी यहाँ पर तड़पती रहेगी और बीमार भी हो जाएगी और उसके बाद एग्ज़ाम भी नहीं दे पाएगी और जब एग्ज़ाम नहीं दे पाएगी तो फेल हो जाएगी और इसकी सारी अकड़ निकल जाएगी। चली थी मुझसे पंगा लेने। काव्या और उसके दोस्त बेचारी अनामिका के हाथ पैर और मुंह बांधकर कैंटीन में बंद कर कर अपनी क्लास में चले जाते हैं।
और जब मोनिका मैम अनामिका के बारे में क्लास में पूछती हैं तो काव्या झूठ बोल देती है। काव्या बस उस दिन की इंसल्ट का बदला लेना चाहती थी। उसे नहीं पता था कि उसके बदले की आग एक मासूम की जिंदगी छीन भी सकती है। अगले दिन काव्या स्कूल में आती है और अपने दोस्तों के साथ मिलकर बातें करती है। बेचारी अनामिका को देखकर सुरेखा आंटी तो दंग ही रह गई होंगी। उन्हें तो पता भी नहीं होगा कि उसके साथ ये सब किसने किया, और बेचारी किसी को सच्चाई भी नहीं बता पाएगी कि उसके साथ हमने ऐसा किया। <laughs> कोई उसकी बात पर भरोसा करेगा ही नहीं। और जब लंच टाइम होता है तो वो कैंटीन से खाना खरीदने के लिए आती हैं। सुरेखा आंटी उन्हें उनके मनपसंद का खाना दे देती हैं। काव्या जैसे ही एक बाइट लेती है तो उसे अपने सैंडविच के अंदर उंगलियां नज़र आती हैं। यह देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डर जाती है, सैंडविच को दूर फेंक देती है और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगती है। सैंडविच के अंदर उंगलियां, सैंडविच के अंदर उंगलियां, ऐसा कैसे हो सकता है? सुरेखा आंटी, आपने सैंडविच के अंदर क्या अपनी उंगलियां काट दी? सैंडविच के अंदर उंगलियां हैं। छी, ये क्या है? समोसा तो पूरी तरह से सड़ चुका है, इसके अंदर से कितनी ज्यादा बदबू आ रही है। और सुरेखा आंटी, इस ब्रेड पकौड़े को तो देखिए, इसके ऊपर कितने ज्यादा कीड़े चल रहे हैं। ये तुम क्या कह रही हो? तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? मैं अपने कैंटीन में फ्रेश सब्जियां लेकर आती हूँ, फ्रेश खाना बनाती हूँ, कुछ भी बासी नहीं होता। अगर कुछ बच भी जाता है तो मैं शाम को गरीब बच्चों में बांट देती हूँ। <laughs> कौन है यहाँ पर? मुझे छोड़ो, मेरी गर्दन छोड़ो, मुझे सांस नहीं आ रही, मेरी गर्दन छोड़ो, मेरी गर्दन छोड़ो। कौन है यहाँ पर? कौन है यहाँ पर? सुरेखा आंटी, काव्या और उसके दोस्तों को क्या हो गया है? ये कैंटीन में आकर ड्रामा क्यों कर रही हैं? काव्या, बस बहुत हो गया ड्रामा, अपने दोस्तों को यहाँ से लेकर जाओ। तुम्हें जितना मुझे परेशान करना था कर लिया, अब यहाँ का वातावरण और खराब मत करो। यह ड्रामा कहीं और जाकर करो, मुझे मजबूर मत करो प्रिंसिपल मैम से शिकायत करने पर। आंटी, हम मजाक नहीं कर रहे, हम कोई ड्रामा नहीं कर रहे, हमारी बात का विश्वास कीजिए। इस कैंटीन में भूत वगैरह कोई ना कोई ज़रूर है, वही हमारे साथ ऐसा कर रहा है, हमें डराने की कोशिश कर रहा है। हाँ, इस कैंटीन में भूत है, ये कैंटीन भूतिया कैंटीन है, इस कैंटीन में भूत है। मैंने अभी वहाँ किसी का साया देखा। हाँ, मैंने किसी का साया देखा। इस कैंटीन में कोई है, इस कैंटीन में भूत है, भूत है इस कैंटीन में। काव्या और उसके दोस्तों की बातें सुनकर सभी स्टूडेंट्स कैंटीन से भाग जाते हैं, क्योंकि भूत की बात सुनकर सभी बच्चे थर-थर कांपने लगते हैं। सुरेखा आंटी प्रिंसिपल मैम के पास जाती हैं, काव्या और उसके दोस्तों की शिकायत करती हैं। पता नहीं काव्या को क्या हो रहा है, रात को घर पर भी ऐसे ही चिल्ला रही थी, मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मैंने कुछ नहीं किया। मुझे लगा शायद उसने कोई डरावना सपना देखा है, नींद में बड़बड़ा रही है। और सुबह उठने के बाद भी वो बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी। स्कूल तो आ भी नहीं रही थी और अब स्कूल आकर भी वो ऐसे ही कर रही है। सुरेखा, कहीं कैंटीन में सच में तो कोई भूत वूत नहीं है? प्रिंसिपल मैम, ये आप कैसी बातें कर रही हैं? पिछले 20 साल से मैं इस स्कूल में कैंटीन चला रही हूँ, ऐसा आज तक नहीं हुआ। फिर अचानक इस स्कूल की कैंटीन में भूत कैसे आ सकता है? आप काव्या को और उसके दोस्तों को अच्छी तरह से तो जानती ही हैं, मुझे परेशान करने के लिए ऐसा कर रही हैं और बच्चों को भी। आप अपनी बेटी और उसके दोस्तों को समझाइए। प्रिंसिपल मैम काव्या और उसके दोस्तों को अच्छी तरह से समझा देती हैं और उनसे कहती हैं कि वो कैंटीन के आसपास भी ना भटके। काव्या और उसके दोस्त प्रिंसिपल मैम की बात समझ जाते हैं और वो कैंटीन के आसपास नहीं भटकते। छुट्टी हो जाने के बाद वो सभी अपने अपने घर चले जाते हैं और जब रात होती है तो काव्या को अनामिका की आवाज़ आती है। काव्या, काव्या, मैं कैंटीन में तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ और तुम आराम से सो रही हो। जल्दी आओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही हूँ। हा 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 हा, जल्दी आओ। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मम्मी, मम्मी, जल्दी से यहाँ पर आइए। अनामिका, अनामिका। काव्या, तुम्हें क्या हो गया है? मुझे लगता है तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर ही जाना पड़ेगा। यहाँ कोई भी नहीं है। अनामिका यहाँ नहीं है, अपने घर होगी, आराम से सो जाओ। प्रिंसिपल मैम वहाँ से चली जाती हैं। तभी काव्या अपने दोस्तों को फ़ोन करती है तो उनके साथ भी यही सब हो रहा था जो काव्या के साथ हो रहा था। यार, मुझे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है। मैंने यहाँ अनामिका की आत्मा को देखा जो बहुत ही ज़्यादा डरावनी थी, बहुत ही ज़्यादा भयंकर थी। मुझे लगता है कि उस दिन उसकी मृत्यु हो गई। हमें स्कूल में जाकर देखना होगा कि उसकी डेड बॉडी कहाँ है। तुम सब तैयार हो ना? काव्या और उसके दोस्त रात के अंधेरे में स्कूल के अंदर आ जाते हैं। स्कूल के अंदर आते ही उन्हें कैंटीन से ज़ोर ज़ोर से हंसने की आवाज़ आ रही थी। वो हिम्मत कर कर कैंटीन के अंदर चले जाते हैं और वहाँ जाकर जो देखते हैं उनके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। वहाँ पर अनामिका का मृत शरीर पड़ा था। तभी अनामिका कहती है, इसी कैंटीन में तुमने मुझे तड़पा तड़पा कर मारा है ना, यहीं पर मैं तुम सबको मारूंगी, अपनी मौत का बदला लेकर रहूंगी, छोड़ूंगी नहीं, छोड़ूंगी नहीं। जिस तरह से तुमने मुझे मारा उसी तरह से तड़पा तड़पा कर तुम सबको मारूंगी, हाँ तुम सबको मारूंगी। अनामिका देखो, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं मम्मी की कसम खाकर कहती हूँ, मैं तुम्हें कभी नहीं मारना चाहती थी, कभी नहीं। मैं तो बस तुमसे उस दिन की इंसल्ट का बदला लेना चाहती थी और तुम्हें सबक सिखाना चाहती थी, बस मैं तुम्हें नहीं मारना चाहती थी। मुझे नहीं पता था कि हमारे उस मजाक की वजह से तुम्हारी मौत हो जाएगी। हमें माफ़ कर दो, हमें माफ़ कर दो। जब तुम्हें मेरे ऊपर कोई दया नहीं आई तो मुझे तुम्हारे ऊपर क्यों दया आएगी? मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। अब मैं चुड़ैल बन चुकी हूँ, मैं एक आत्मा हूँ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, नहीं छोड़ूंगी मैं तुम्हें। देखो अनामिका, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई, उसकी माफ़ी तो नहीं है, लेकिन तुम तो बहुत अच्छी हो, हमेशा सबकी मदद करती हो। प्लीज़ हमें माफ़ कर दो, हमें माफ़ कर दो। हम तुमसे वादा करते हैं आज के बाद स्कूल में कभी किसी को परेशान नहीं करेंगे, कभी किसी से लड़ाई नहीं करेंगे, हम अच्छे स्टूडेंट्स बन के रहेंगे। प्लीज़ हमें माफ़ कर दो, तुम तो बहुत अच्छी हो। तुमने मेरे साथ जो किया उसकी माफ़ी तो नहीं है, लेकिन मैं तुम्हारी तरह बुरी नहीं हूँ, मैं तुम्हें नहीं मारूंगी। लेकिन उसके लिए तुम्हें स्कूल में सच्चाई बतानी होगी कि तुमने मुझे कैसे मारा, तभी मेरी आत्मा को मुक्ति मिलेगी। हाँ हाँ हाँ, हम सबको बता देंगे कि तुम मर चुकी हो और तुम्हारी मौत के जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ हम हैं। हम सबको बता देंगे, हम सबको सच बता देंगे। काव्या और उसके दोस्त अनामिका की आत्मा से वादा कर लेते हैं और सुबह हो जाने के बाद प्रिंसिपल मैम और सभी टीचर्स को इकट्ठा कर कर वो सच्चाई बता देते हैं कि उन्होंने अनामिका के साथ क्या किया। यह सुनकर प्रिंसिपल मैम गुस्से से तिल मिला जाती हैं और वो काव्या और उसके सभी दोस्तों को ज़ोर ज़ोर से थप्पड़ मारती हैं और पुलिस को फ़ोन कर कर बुला लेती हैं। काव्या, तुम ऐसा भी कर सकती हो? मुझे तो तुम्हें अपनी बेटी कहते हुए भी शर्म आ रही है। तुमने एक मासूम स्टूडेंट के साथ ऐसा मजाक किया, तुम्हें पता भी है तुम्हारे मजाक की वजह से उस मासूम स्टूडेंट को कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी? तुम्हें क्या लगता है कि तुम मेरी बेटी हो तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी? नहीं, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। तुम्हें और तुम्हारे दोस्तों को सज़ा मिलकर ही रहेगी। इंस्पेक्टर साहब, इन सबको ले जाओ। काव्या और उसके दोस्तों को सज़ा मिल जाती है, लेकिन उन्हें अपने किए पर बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो रहा था। वो सिर्फ अनामिका को सबक सिखाना चाहती थी, मारना कभी नहीं चाहती थी और अनामिका की आत्मा को भी मुक्ति मिल जाती है।